सर, अपने निर्देशन के लिए आप सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं, भारत ही नहीं, बल्कि विश्व के तमाम देशों में आ, उस कौशल की वजह से आप घूमे, उसको बहुत सराहना मिली और कई तरीके के रिकग्निशन आपको मिले। अब अगर हम थोड़ा बुनियादी तौर पर समझने की कोशिश करें कि आपकी जो निर्देशन की प्रक्रिया है आ, उसके मूल तत्व क्या होते हैं? अगर आप कोई नाटक ऐसे उठा रहे हैं तो मूल तत्व क्या, अगर हम पूरे प्रोसेस के बारे में तो नहीं जानेंगे, कुछ मूल तत्व अगर बता सकते
एक तो मतलब कोई भी निश्चित प्रक्रिया किसी निर्देशक की हो ही नहीं सकती,
जी।
कम से कम हमारी तो नहीं निश्चित प्रक्रिया, क्योंकि निर्भर इस बात के ऊपर करता है कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आपकी स्क्रिप्ट क्या है और आपके साथ काम जो कर रही है वो टीम क्या है।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों को मिला के प्रक्रिया हर बार नई प्रक्रिया तय करनी पड़ती कि कहाँ आपको बहुत एक्सपीरियंस एक्टर्स मिले तो आपकी प्रक्रिया दूसरी हो जाएगी, और अगर आपको नए Actor तो पहले उनको एक्टिंग सिखाना पड़ेगा, कितना करेक्टर एक्सप्लेन करना है और कितना Actor के ऊपर छोड़ देना है।
जी। सिखाना होगा। हम्म।
कभी कभी ऐसा होता है कि एक लाइन बोली, आ दिमाग एकदम बत्ती जल गई Actor की, फिर उसने कुछ एकदम नया कर दिया।
हम्म।
और कभी कभी घंटों जूझते रहो और ना Actor सेटिस्फाई होता है ना हम खुद सेटिस्फाई होते हैं।
हम्म।
लेकिन ये हमारी प्रक्रिया में दो तीन चीज़ें बस खाली जो है वो खास, एक तो ये है कि हम मानते हैं कि theatre की बेसिक इकाई Actor है, मतलब सबसे पहले स्क्रिप्ट और उसके बाद फिर Actor.
हम्म।
तो इस इस स्क्रिप्ट को जैसे हम कहते हैं theatre is a story telling, जिसमें कि एक स्टोरी है और जिसको हमको अपने एक्टर्स के माध्यम से कहलवाना है, एक्टर्स के माध्यम से कहलवाना है। बाकी जितनी चीज़ें हैं, लाइट है, सेट है, कॉस्ट्यूम है, ये जस्ट सपोर्टिव हो सकती है।
जी।
लेकिन कई बार हमने देखा है कि वो ये चीज़ें इतना डोमिनेट करती है कि Actor छोटा हो जाता है, तो उसको कम से कम हम theatre नहीं मानते हैं कि जहाँ इसी को हम कहते हैं कि फिल्म की तरफ जाना, जहाँ Actor उभर क्या है, उसके कॉस्ट्यूम क्या है, अरे वाह कॉस्ट्यूम बड़ी अद्भुत थी।
छोटा। हम्म।
हम चाहते हैं बात Actor की एक्टिंग की हो की हो और कॉस्ट्यूम ठीक थी, इतना बड़ो कि कॉस्ट्यूम ऐसी होगी जिसको दिक्कत ना पैदा कर रही हो और आपको इमेजिन करने में ऑडियंस को मदद कर रही हो। तो बाकी चीज़ों का उतना महत्व हम नहीं समझते।
जी।
सेट को लेकर ख़ासतौर से हमारा ये है कि ज़्यादातर डायरेक्टर्स हमने देखा है, जैसे और सेट डिज़ाइनर्स को भी देखा है कि स्क्रिप्ट पढ़ के सेट डिज़ाइन कर लेते हैं। और कभी कभी तो होता है कि Director दूसरे शहर में, डिज़ाइनर दूसरे शहर में। अभी जैसे हम NSD में प्रोडक्शन कर रहे थे, स्टूडेंट्स के साथ हुलहुलिया। तो सत्यव्रत राउत हमारे सेट डिज़ाइनर, तो वो हैदराबाद।
ओके।
पहले तो उसने कहा आप स्क्रिप्ट भेज दीजिए, मैं यहीं से डिज़ाइन करके भेज दूँगा। हमने कहा नहीं, हम ऐसे।
हुँ।
फिर भी उसने कुछ डिज़ाइन स्क्रिप्ट तो हमने भेज दी थी, उसने कुछ डिज़ाइन बनाए। फिर यहाँ आके तो हमने जब उसको बताया कि हम कैसे सेट डिज़ाइन करते हैं,
हुँ।
कहा ठीक है, तो फिर मैं पहले कुछ दिन रिहर्सल देखूंगा। फिर उसने कुछ दिन रिहर्सल देखे और हमारे प्रोसेस को देखा रिहर्सल करने का, और हर सीन हमने उसके सामने एक बार किया, हर सीन को किया, और उसके बाद उसने सेट डिज़ाइन किया। तो मतलब हमारे दिमाग में ये होता है कि ये Actor इस वक्त इसको उधर जाना चाहिए और वहाँ जाके बैठ जाना चाहिए। हम, हम रिहर्सल शुरू करते हैं बेयर स्टेज, कोई सेट नहीं है।
हुँ।
जब जैसा Actor इधर उठ के गया, हमने कहा यहाँ लगता है कि इसको अब बैठना चाहिए, यहाँ कुछ बैठने का इंतजाम करो, कोई ब्लॉक रख दो, कुछ रख दो, जहाँ जहाँ हमको ज़रूरत होती है। तो हमारा सेट रिहर्सल के दौरान इमोशंस के आधार पर कि Actor का इमोशन क्या बोल रहा है, उसको किस तरफ मूव करने के लिए बैठ रहा है, उसको अब या वो लेटना चाहता है तो कुछ उसका जहाँ पर वो वहाँ पर कुछ लेटने का इंतजाम करना पड़ेगा। तो इस तरह से सेट एवॉल्व करते हैं हम नाटकों में, सेट एवॉल्व होता है। और किसी भी नाटक में पहले से कोई सेट मान के नहीं चलते, बेयर स्टेज शुरू कर देते हैं और फिर जहाँ जहाँ जैसे जैसे ज़रूरतें आती जाती हैं उस हिसाब से करते हैं।
हुँ। हुँ। उसके हिसाब से।
क्योंकि Actor हमारे लिए सबसे बेसिक है, उसके इमोशंस, उसकी फीलिंग, Actor को कहानी सुनानी, उसकी सुविधा के लिए जो हम क्रिएट कर सकते हैं उस कहानी सुनाने की सुविधा के लिए वो करते रहते हैं।
हुँ, जी।
और पहले से हमको ऐसा लगता है कि पहले से सेट डिज़ाइन अगर हम कर लेते हैं और उस सेट डिज़ाइन में रिहर्सल जब हम शुरू करते हैं तो Actor सेट का गुलाम होता है कि अगर सोफ़ा वहाँ रखा है, हम अब उसको बैठना है तो पहले उसको वहाँ से वहाँ तक एक मूव लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ तो बैठने का कुछ इंतजाम नहीं है।
हुँ।
अब वो बैठना है तो एक, एक ये मूव अननेसेसरी, तो वह अपने उसके सारे मूवमेंट सेट की गुलामी करने लगे कि सेट में जहाँ है, सेट डिज़ाइनर ने वहाँ खिड़की बना दी है और तो खिड़की से बाहर झांकना है तो पहले उसको वहाँ जाना, जाना पड़ेगा।
वहाँ तक अननेसेसरी जाना हो।
और हमको लग रहा है कि झांकने के लिए या, अब या इसका मन किया कि झांक ले, तो फिर हम उसका यहाँ खड़ा हो तो हम, तो हम कहेंगे यहाँ पे एक खिड़की दे दो।
क्या
तो, तो जहाँ पे तो अननेसेसरी चीज़ें ना हो, जहाँ जिन चीज़ों का इस्तेमाल होना हो वहाँ पर उस तरह का। तो ये बेयर स्टेज करते हैं। एक ये प्रक्रिया है, एक्टर्स को करेक्टर्स समझा के और ये कोशिश करते हैं कि पहले Actor को जितना हम फ्री छोड़ सकते हैं, स्क्रिप्ट, सिचुएशन, करेक्टर, ये इमोशन, ये सब उसके दिमाग में काफ़ी रीडिंग करने के बाद उसके दिमाग में दिया। फिर उसके बाद करने के लिए Actor को अपनी शुरू तो ये चीज़ें वो अपने ढंग से निकाले, जितना निकाल पाता है, जहाँ जहाँ उसको सपोर्ट की ज़रूरत होती है उसको डायरेक्शन के तौर पर सपोर्ट करते हैं।
जी।
बिल्कुल भी नहीं निकाल पाता तो फिर एग्जैक्ट बताते हैं, उसके बाद भी नहीं हो पाता तो करके दिखाते हैं।
हाँ, मैं उसी प्रश्न पे आने वाला भी था कि बताओ निर्देशक कई बार आपके ज़हन में चीज़ें चल रही होती है कि मैं ये आउटपुट चाह रहा हूँ और अगर Actor वो नहीं कर पाता है आपके मतलब मौखिक रूप से कई बार बताने के बावजूद, तो क्या ऐसे में आपको करके भी दिखाना होता है या मतलब उस प्रोसेस में जाते हैं?
हाँ हाँ, वो कभी कभी, लेकिन उसको कोशिश करते हैं कि वो जितना वो प्रोसेस मजबूरी हो तभी आए, और अगर ना आए।
वो खुद से कर ले। जी।
एक चीज़ का ज़रूर है, स्पीच के बारे में थोड़ा सा हम पर्टिकुलर है, मतलब हमको लगता है कि जैसे कि हमारे Actor अक्सर उससे हमसे कहते नहीं है इस मामले में, स्पीच के मामले में, कि आप Actor को फ्री नहीं छोड़ो। आप ये क्यों चाहते हैं कि स्पीच का इसी तरह का ग्राफ हो?
हुँ।
तो हम उनको ये कहते हैं कि जैसे एक म्यूजिक कंपोजर होता है और एक सिंगर होता है, क्या सिंगर म्यूजिक कंपोजर से कह सकता है कि आप मुझे फ्री छोड़िए? <laughs> वो ये धुन है तो धुन बन गई है,
हाँ। तो आपको गाना उसी पे है।
अब गाना है, गाने में आप जितनी फ्रीडम चाहे लीजिए। तो हर हर आदमी की फ्रीडम जो है वो एक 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 बंधन होता है, उस बंधन के अंदर आपकी फ्रीडम होती है। ये जिंदगी का भी फलसफा यही है कि आप कोई भी आदमी टोटली फ्री कोई आदमी नहीं है, कहीं ना कहीं एक बंधन है, उस बंधन के अंदर वो फ्री है।
क्या बात!
तो हम हमारे लिए जैसे जो साउंड पैटर्न्स है जो ऑडियंस के, जिससे जो उसको दिख रहा है, लेकिन जो साउंड पैटर्न्स वहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं, चाहे म्यूजिक के माध्यम से हो रहे हो चाहे डायलॉग के माध्यम से हो रहे हैं, वो अपने आप में पूरा कंप्लीट एक म्यूजिक होना चाहिए।
जी, जी।
साउंड पैटर्न्स मिलके एक म्यूजिक क्रिएट करे, इसलिए हम स्पीच पैटर्न्स को लेके काफ़ी हाँ।
जी। स्पेसिफिक है।